अपने पिता के मृत्यों के बाद बीटे ने अपनी मा को व्रिदाश्रम छोड़ दिया और कभी कबार उनसे मिलने चला जाता था एक शाम उसे व्रिदाश्रम से फोन आया कि तुम्हारी माताजी की दविद बहुत खराब है एक पार आकर मिल लो बेटा गया तो उसने देखा कि मा बहुत बेमार है उसने पूछा मा मैं आपके लिए क्या कर सकता हूँ मा ने जवाब दिया क्रिप्या करके व्रिदाश्रम में पंके लगवा दे यहाँ एक भी नहीं है और फ्रेच भी रखवा देना ताकि खाना खराब ना हो कई बार मुझे बिना खाना खाए ही सोना पड़ता है बेटे ने आश्रे चकित होकर पूछा मा आपका यहाँ इतना समय हो गया आपने कभी कोई शिकायत नहींगी आज बिमार हो तो यह सब बता रही हो क्यों मा ने जवाब दिया मैंने तो गर्मी भूख और दर्द सब पर प्रकार बेटे ने अपनी मा को वृत अवस्ता में वृत आश्रम चोड़ दिया उसी प्रकार आने वाले समय में उसके बेटे को भी उसकी संतान द्वारा वृत आश्रम भीजा दिया जाएगा तो कहने का मतलब यह है दोस्तों एक समय आने पर जो हम कर्म कर रहे हैं उसी पल हमें आने वाले समय में भूगना पड़ेगा चाहे वे कर्म अच्छे हो या बुरे